सब्सक्राइब दोस्तों आप सभी का हार्दिक सौगत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम आपके लिए एक काफी इंट्रस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आपको काफी मज़ा आएगा और काफी कुछ जानने को मिलेगा तो इसलिए वीडियो को अंतक होते हैं जो बहुत ज्यादा पॉपॉलारिटी हासल करते हैं बहुत मकबूलियत हासल करते हैं तारीख में आप देखिए बहुत से सरबराहान और हुक्मरान आए जिन्होंने शुरत की बुलंदियों को चुआ उनकी अवाम और लोग उनसे बहुत प्यार करते रहे इस वक् से दो हजार चौदा तक वो चीफ मिनिस्टर है गुजरात के दो हजार चौदा में प्राइम मिनिस्टर बने और अब तक वो अपनी पॉपॉलरिटी काइम रखे हुए हैं जो नए सर्वे आए हैं अभी मैं देख रही थी के इंडिया टूड़े में कल का सर्वे हैं इसके से लावा कुछ और लोगों ने भी जराय बलाग के जरिये जो सर्वे हुए उसमें अभी तक कुछ लोग ये कह रहे हैं कि 87% कुछ कहते हैं 67% यानि एक 70 से 80 के बीच अभी तक जो भारत के लोग है वो नरेंदर मुदी का जो नेरेटिफ है जो उनका नजरिया है उनके साथ चल रहे हैं उसको पसंद कर रहे हैं और उसी की हमायत करते हुए नजर आ रहे हैं ऐसा क्यूं है नरेंदर मुदी जी में ऐसी क्या खूबिया है और साथ में हम बात करेंगे कि उन पे कुछ हवालों से तनकीद की जाती है कहते हैं कि एक popular होने की वजवाथ के साथ साथ आरे साथ आप देखी रहे हैं बहुत मारूफ चनलिस्ट, कॉलमिस्ट, ऑथर, अक्तिविस्ट और बहुत जानी पहचानी शक्सी है जनाब, तारीक पते साफ मौझूद है एक मर्थपा फिर आरे साथ झालिक पर जोईनिग में और आप प्रोग्रेम तेल श्च पार आप से बहुतर इस मौझू पर कौन पौल सकता है, जिस्तरा मैंने कहाए तारीक पते साथ नरेंदर मूदी की काम होने में नहीं आ रही, अगर यह कहागे कि यह राइस ऑफ नरेंदर मूदी है तो जो है वो उन्होंने पीछे हटा के वो सामने आए और फिर एक एक lower middle class से उठकर उपर आना भारत में और यहां तक पहुशना और फिर इतने अर्से तक popularity काइम रखना मैं आप से मेरा पहला सवाल यह होगा कि वो सबसे बड़ी strength सबसे बड़ी क्या चीज़ है जिसकी वज़ा से नरेंदर मूदी इतने मकबूल है भारत में सबसे बड़ी strength की Congress की रिकिंस है कि आप देखे कि Indian National Congress एक mass political party के बजाए एक family की ownership बन गई और आप देखे कैसे राजीव गांधी के बाद हमारे जो junior level के एहें उसी family से उनकी वालदा को party का head बना दिया जबके she had absolutely no background in politics और in India वो अब भी बैठी हुई है as head of the political party या Indian National Congress की उसके अंदर जितने भी top की leadership थी वो आईस्ते आईस्ते विदरवे होगी अब आप देखी के दो स्टेट्स केरला और पंजाब में Congress की government है लेकिन वहां दोनों के जो prominent leaders हैं चाहे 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 थरूर हों या captain और मिंदर हो उसोच भी नहीं सकते हैं के Congress की leadership कभी ले सकें इसी तरह कई लेवल पे the biggest strength of the BJP is the absence of any opposition कोई और political party ही नहीं जो के एक vision को लेके एक national party बन सकें अब ये तो नहीं हो सकता है के नहीं जो की अबादत के अंदर जो लोग हैं वो एक सियासी movement हो विजिन भी तो होता है आपका बाहर का मोदी जी ने ये जो एक इंडियन पॉपिलेशन को खास तो और पे जो हिंदू मिजॉरिटी है उसको self respect दिलवाई है ये एक बड़ी ही अजीब सी यूनीक उनकी strength है क्यूंकि आजादी के बाद से ही 47 की जो मैं बात कर रहा हूं education ministry policy जितनी थी वो गवन होती थी मुस्लिम भीटो से कि ये वोट बैंक हिंदुस्तान में जो मुसल्मान पाकिसा नहीं आएं उस वोट बैंक को किसी तरह नाराज ना किया जाए तो मुसलिम पर्सनल लौ भी चल रहा है चार बीवियं भी अलाओड है दे हैड अ पैरलल गवर्मन इन्होंने जो जाखे टिपल तरिपल तलाक और इस टाइब का ये असर्ट किया हिंदुस्तान की जो तारीख है पिछले 5000 साल से कमसकम लेके आप देखिए टैक्शला महुंज़दारों से लेके नीचे तामिल और फिर वो वो रिस्टोर की है अप्राइड इन देर पास्ट और उसमें लोगों को भारतिया होने की एक यगजहती महसूस हुई के 29 स्टेट्स हैं लेकिन हमारी जो हैरिटेज हैं हमें शर्मिंदा होने की जरुत नहीं हैं ये इंडिया की अपर मिडल क्लास के जो लोग हैं जो मुस्सकिल आप जेखिए कि इंडिया को क्रिट्साइज करते रहे दों उसका अल्टेनिटिव एक वो शक्स है जिसको तंजिया कॉंग्रेस वाले कहते थे चाय वाला तो उसने तो पल्टा खा के दिखा दिया कि इस हिंडुस्तान इसेंचली है गरीब लोगों का उनको कैसे उठाया जाए वो काम जो किसी जमाने में हम समगते थे कॉमनिस पार्टी और इंडिया या कॉंग्रिस करेगी उन्होंने सेल्फ रिस्पेक्ट कि कि अगर ना हो तो नो नेशिन्स कें राइज अभी आप उसमें पा पाएंगे बंगलादेश को देखी दोनों देनों exactly के वो बंगाल बंगाली स्पीकिंग है वो मुसल्मान है और वो अपनी जबान और टैगोर से प्यार करते हैं उनके नैशनल एंथम में हैं उनको शर्मिंदगी नहीं है अपनी बंगाली होने की आप देखिए वो 10% ग्रो सल्मान खुर्शीद फॉरिन मिनिस्टर थे कॉंग्रिस की गवर्मिंदी तब भी में मंग गया था ये जो उनके सिलमस में उनको पढ़ाय जाता था कि जिन लोगों ने आके तुम्हें बरबाद किया है वो तुमारे हिस्टोरियन्स हैं कि जिस मुल्क में एक कबर नहीं होत है तो वो हिंदू हैं मजदूर भी वो ही थे माटीरियल भी वो ही था लेकिन एजुकेशन मिनिस्टर थे इस तरह किया कि आप दिल्ली का मैं एक्जामपल देता हूं सबसे में सड़क का नाम था औरंगजेब रोट अब वो शख जिसने तारीख में इतने हिंदू और इतने लोगों को मारा आपको शायद पता ना हो औरंगजेब स्टफट फूड इन दी माट अफ दी दावदी बोरा जो शिया कम्यूनिटी है उनके सयदना को कि उन्होंने क्यूंकि वो फिक्स्ट कैलेंडर से चांद देखते हैं ये मिसर से आएवे लोग है ना तो फैटमाइट क अब वो शक्स जिसने इन्वेड किया बरबाद किया हिंदुस्तान को उसके नाम पर दिली का सबसे पॉश एरिया नजर आ रहा है तो एक मिक्नस आ गई थी इंडियन हिंदू पॉपिलेशन में अपनी इंफिरियॉरिटी की ये मैं समगता हूं कि अगर हमने कुछ किया तो ह मौदी जी के आने के बाद किसी हिंदू को ये शर्मिंदगी नहीं है कि उसने को गलती की तब उसके उपर एक हजार साल तक मुसलमानों ने और बाद में दो सो साल अंग्रेज ने हकूमत की जो पहले एक था उनका अब भी उनमें वो या मिलिटन्सी नहीं है जो पाकिसान म हम बैट के सोचते हैं कि अरे वहां हिंदू एक्स्ट्रीमिजम है और यह वो किसी हिंदू एक्स्ट्रीमिस से मिलें तो जमात इसलामी वाले और यह जो बाकी हमारे रैडिकल्स हैं आप हैरान हो जाएंगे कि there is a huge difference over there. और most हिंदूस और मुसलिम्स find it normal to live together. लेकिन यह जो चाह के मीकनेस ही में कहूंगा उसको उन्होंने खत्रूंगा.